कुमराली गांव में जय सिंह नामक एक जमींदार रहते थे, जिनके 5 बेटे और एक बेटी थी। इकलौती बेटी होने के कारण उसे सबसे ज्यादा दुलार भी मिला। जमींदार की बेटी ज्योति अपने पिता के इस दुलार की वजह से हठी और गुस्सैल स्वभाव की हो गई। इसके अलावा वह आलसी भी थी। एक दिन जमींदार की पत्नी ने उससे कहा, बेटी तो पराया धन होती है, तुम इसे इतना सिर मत चढ़ाओ, विवाह के बाद कैसे निभाएगी? मैं इसके ससुराल दास दासियां भिजवा दूंगा, जमींदार ने कहा। कुमराली के पास एक गांव में एक गरीब किसान रहता था। उसके बेटे का नाम था वीरभान। वीरभान के जन्म के समय ही उसकी माता की मृत्यु हो गई थी। वीरभान को किसान ने ही पाल पोस कर बड़ा किया था। महामारी में किसान का बैल मर गया। दूसरा बैल खरीदने के लिए उसे जय सिंह से पैसे उधार लेने पड़े। वर्षा न होने से फसल भी न हुई। लगातार ब्याज से किसान का ऋणभार बढ़ता रहा। पिता पुत्र इसी चिंता में डूबे रहते। समय के साथ जमींदार की बेटी ज्योति भी बड़ी हो गई। जमींदार को उसके विवाह की चिंता हुई। ज्योति से विवाह करने के लिए कोई भी युवक तैयार नहीं हो रहा था। तभी जमींदार को वीरभान का ख्याल आया। वीरभान सुंदर होने के साथ बुद्धिमान भी था। इसके अलावा किसान उनका कर्जदार भी था, सो इस रिश्ते के लिए वह मना भी नहीं करेगा। धन के प्रभाव से ज्योति को खुश भी रखेगा। यही सोचकर जमींदार ने किसान के यहां विवाह प्रस्ताव भेजा। न चाहते हुए भी वीरभान को यह शादी करनी पड़ी। ससुराल में भी ज्योति का व्यवहार नहीं बदला। वह पति के साथ ससुर को भी फटकार देने लगी। किसान जमींदार के भय के कारण कुछ नहीं बोलता था। वीरभान गंभीर और स्वाभिमानी युवक था। कुछ दिन तक तो वह चुपचाप अपने पिता का यह अपमान देखता रहा, क्योंकि वह ज्योति की शिकायत करता भी तो किससे। एक दिन वीरभान ने अपने पिता के कान में कुछ कहा। पुत्र की बात सुन पिता ने भी स्वीकृति में गर्दन हिला दी। अगले दिन वीरभान ने चुपके से सभी दास दासियों को जमींदार के घर वापस भेज दिया। उसने कहा, अपने घर की जिम्मेदारी स्वयं निभानी चाहिए। ज्योति जब सोकर उठी तो उसे बहुत जोर से भूख लगी। वीरभान ने कहा, खाना बना लो। ज्योति रुआंसी होकर कहने लगी, इस कड़ाके की ठंड में मुझसे खाना नहीं बनेगा। कोई बात नहीं, खाना मैं बना लूंगा, बस रसोई में तुम मेरी थोड़ी मदद कर देना, वीरभान बोला। अब वीरभान की बात मानने के अलावा ज्योति के पास कोई चारा नहीं था। दोनों ने मिलकर खाना बनाया। वीरभान खाने के बाद बोला, मैं खेत पर जा रहा हूं काम करने, तुम घर में चौकस रहना। चौकस क्यों? ज्योति ने पूछा। वीरभान ने बताया, दिन में प्रेत यहां से गुजरते हैं और जो भी उनकी तरफ देखता है वे उसे नोच डालते हैं। ज्योति डर गई। नहीं नहीं, तब तो मैं यहां नहीं रहूंगी, एकाएक उसके मुंह से निकला। वीरभान ने पूछा, तो तुम मेरे साथ खेत चलोगी?
ज्योति बोली, मैं इस ठंड में बाहर नहीं जा सकती। एक बात बताओ, ये प्रेत तुम्हारे सामने क्यों नहीं आते? वीरभान ने कहा, मेरे सामने भी आते हैं, पर जो उनकी तरफ देखता है प्रेत उसी को चोट पहुंचाते हैं। यदि हम अपने काम में लगे रहें तो प्रेत सामने से गुजर जाएंगे और हमें पता भी नहीं चलेगा। अच्छा, अब मैं जा रहा हूं। इतना कहकर वीरभान खेतों की ओर चल दिया। घर में खाली बैठी ज्योति को डर लगने लगा। उसने सोचा, मुझे काम करते रहना चाहिए, इससे प्रेत की नजर मुझ पर नहीं जाएगी। इच्छा के विपरीत वह काम करती रही। वह डर से खाली भी नहीं बैठ सकती थी। उसने मन में सोचा, वीरभान के आने से पहले क्यों ना खाना ही बना लिया जाए। उस रात का खाना ज्योति ने बना लिया। वीरभान जब घर आया तो देखा पूरा घर साफ होने के साथ साथ रात का खाना भी बन गया है। यह देखकर वह बहुत ही खुश हुआ। ज्योति ने बताया, आज प्रेत नहीं आए, मैं काम में जुटी रही। शायद वे बगल से निकल गए होंगे, वीरभान ने उत्तर दिया। इसके बाद तो यह दिनचर्या बन गई। किसान और वीरभान खेत में काम करते और ज्योति प्रेत के डर से घर का सारा काम करती। उसका स्वभाव बदल गया। 2 महीने गुजर गए। एक दिन जमींदार अपनी पत्नी के संग ज्योति से मिलने आए। ज्योति को देख वे दंग रह गए। वह भाग भाग कर घर का काम कर रही थी। उसके शरीर में बिल्कुल भी आलस नहीं था। माता पिता को देखकर ज्योति उनके गले से लिपट गई। फिर बोली, पिताजी, हमारे यहां कुछ काम करिए। उसने अपनी मां से भी यही कहा। उसे डर था कि प्रेत कहीं माता पिता को नुकसान न पहुंचा दें। जमींदार को बेटी की बात माननी पड़ी। वे आंगन में रखे भूसे को घर में रखने लगे। वीरभान और उसके पिता खेत से लौटे तो दोनों अचंभित खड़े देखते रह गए। किसान ने जमींदार से क्षमा मांगी। जमींदार बोला, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। घर में घुसते ही ज्योति ने मुझे काम में लग जाने को कहा। वीरभान कुछ बोलता इससे पहले ही ज्योति बोल पड़ी, यदि आप काम नहीं करते तो प्रेत आपको हानि पहुंचा सकते थे। प्रेत? जमींदार की पत्नी ने पूछा। हाँ हाँ, यहां से प्रेत गुजरते हैं, ज्योति बोली। जमींदार ने वीरभान से कहा, मुझे अच्छा नहीं लगता मेरी बेटी इतना काम करे, तुमने नौकरों को क्यों लौटाया? वीरभान ने उत्तर दिया, विवाह के बाद लड़की पर उसके पति का अधिकार होता है, पिता का नहीं। जब हम स्वयं इतनी मेहनत करते हैं तो इसका भी कर्तव्य बनता है कि यह भी हमारा साथ दे और ऋण चुकाने में हमारी मदद करे। जमींदार बोला, पर वह ऋण तो मैंने ज्योति के विवाह के समय ही माफ कर दिया था। वीरभान ने कहा, मैं आपके पैसे अवश्य ही लौटाऊंगा, हमें दूसरों पर आश्रित नहीं रहना चाहिए। जमींदार की पत्नी ने पूछा, बेटा, वे प्रेत कौन से हैं जिनकी बात ज्योति कर रही है? वीरभान बोला, माताजी, पहला प्रेत है आलस्य। यदि ज्योति आलस कर बैठी रहती तो इसे आलस्य का प्रेत नोच डालता। दूसरा प्रेत है आपका यह ऋण।
जब तक मनुष्य अपना ऋण न चुका दे उसे चैन नहीं आता। बातें सुनकर जमींदार प्रसन्न हुए। उसकी पत्नी बोली, बेटा, तुमने मेरी बेटी का उद्धार कर दिया, अब मुझे इसकी कोई चिंता नहीं। अब को भी असली प्रेतों की पहचान हो गई। उसने वीरभान से कहा, अब हम दूसरों पर कभी आश्रित नहीं रहेंगे। इसके बाद तीनों ने मेहनत करके जमींदार का आरण भी चुका दिया।